आज के इस वीडियो से हम जानेंगे root ke Guna, root ke bhag, root ke jod, root के घटाव। तो शुरू करते हैं root ke Guna से। तो पहला सवाल है फाइव root फाइव गुने टू root फाइव। अब इसको कैसे हल करना है ध्यान दीजिए। अब root के आगे कितना है, पाँच है, और यहाँ भी root के आगे कितना है, दो है। तो जो आगे है उसे पहले गुना कर लीजिए। तो पाँच और दो को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, दस। तो यहाँ पर दस लिख दीजिए। और root वाला दोनों समान है कि नहीं, हाँ दोनों समान है। जब समान है तो गुना होगा तो root जो है वो हट जाएगा, केवल और केवल पाँच हो जाएगा। ठीक है, तो अब इसे दस पच कितना हो जाएगा, पचास। ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, तो चलिए गुना का एक और उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर दूसरा उदाहरण है, देखिए ये रहा। तो अब देखिए root के आगे कितना है, चार है, और यहाँ भी root के आगे तीन है। तो पहले इन दोनों को आपस में गुना कर लीजिए, तो चार तिया कितना हो जाएगा, अब बारह। ओके, अब यहाँ पर देखिए ये root वाला और ये root वाला दोनों के दोनों क्या है, समान नहीं है। अब समान नहीं है तो क्या कीजिए, इस तरह से root लिखिए और दो तिया के छः, तो ये आपका हो गया आंसर। ठीक है, तो चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। गुना का एक और उदाहरण ये रहा आपके सामने। अब देखिए root के आगे कितना है, थ्री है, और root के आगे यहाँ कुछ भी नहीं है। तो कुछ भी नहीं है तो आपको क्या लेना है, एक मानना है। तो तीन गुने अगर हम एक करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन। अब देख सकते हैं root root समान है तो root हट जाएगा। तो तीन से और तीन में गुना होगा तो क्या होगा, root हट जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा तीन और तीन तरीके कितना हो जाएगा, नौ। तो ये आपका हो गया। चलिए अब हम कुछ भाग का उदाहरण देख लेते हैं। यहाँ पर root के भाग है। अब root के भाग में देखिए दोनों के दोनों क्या है, समान है। तो इसको पहले लिखिए यहाँ पर, तो root वाला पहले लिख लीजिए, अब ये वाला यहाँ पर लिखिए। अब जाहिर सी बात है यार कट जाएगा तो बच जाएगा एक। ठीक है, तो ये आपका एक आंसर हो चुका है। चलिए भाग का एक और उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर देखिए, अब ये देखिए root के आगे कितना है, दो है, और यहाँ पर कुछ भी नहीं है। अब क्या कीजिए, पहले ये वाला उतार लीजिए तो हो जाएगा इस तरह से, और ये वाला नीचे आ जाएगा तो इस तरह से। अब जो जो आपको समान दिख रहे हैं उसे पहले काट लीजिए। तो ये दोनों समान दिख रहे हैं, इसे आप काट लीजिए तो ख़त्म, कितना हो जाएगा, दो। ये आपका दो आंसर हो गया। चलिए भाग के एक और उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर भाग का ये रहा उदाहरण। अब जैसा है पहले इसको लिख लीजिए, तो बारह है और यहाँ पर पंद्रह भागा में ये वाला लिख लीजिए, तो टू root थ्री।
अब इसे क्या कीजिए, चाहते हैं तो यहाँ से यहाँ काट दीजिए, यहाँ से यहाँ काट दीजिए। तो अब इसे काटिए तो दो छक्का बारह और तीन पचे पंद्रह, तो ये आपका कितना हो गया आंसर। जी हाँ साथियों, ये यहाँ root में भी बच गया, तो इसे इस तरह से नहीं काटा जाता है। अब यहाँ पर देखिए इस तरह है ना, तो अब आप क्या कीजिए, बराबर का चिन्ह लगाइए और बारह को वैसे ही लिख दीजिए और पंद्रह को हम दो भाग में ऐसे तोड़ सकते हैं। यहाँ पर ध्यान देने का प्रयास कीजिए, पंद्रह को हम दो भाग में तोड़ सकते हैं, एक तो हम तोड़ सकते हैं तीन और यहाँ पर root फाइव के रूप में बटा कर देंगे और ये वाला यहाँ पर लिख देंगे। तो इस तरह से आप लिख दीजिए। अब इसे आसानी से काटिए तो दो छक्का कितना हो जाएगा, बारह। ओके, तीन root से तीन root खत्म। अब आपका जो है सो कि आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये वाला छः यहाँ पर लिख दीजिए और ये root फाइव, ये root फाइव आपका, यही आपका आंसर हो गया। ठीक है, तो इस तरह से आप बनाइएगा। चलिए अब हम जोड़ भी देख लेते हैं और घटाव भी। तो root ke jod यहाँ पर देखिए, root ke jod में है यहाँ पर दोनों के दोनों समान हैं। अब दोनों के दोनों समान है तो अब जाहिर सी बात है यहाँ पर कुछ नहीं है तो एक मान लीजिए, और इसके आगे भी कुछ नहीं है, मतलब root के आगे कुछ भी नहीं है तो आप एक मान लीजिए। तो एक और एक कितना हो जाएगा, दो, दो लिख लीजिए और root root आपस में जुड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, जिस तरह से उस तरह से लिख दीजिए। ओके, और ऐसे भी आपको पता है कि डबल है तो जुड़ेगा तो दो गो हो ही जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप बना सकते हैं और आसानी से सीखना है तो आप कुछ नहीं है तो एक मान लीजिए, आसानी से आपको आ जाएगा। ठीक है, जोड़ का पहला उदाहरण ये रहा। अब चलिए दूसरा उदाहरण भी जोड़ का देख लेते हैं। तो दूसरा उदाहरण देखिए, अब root के आगे कितना है, दो है। ठीक है, अब यहाँ पर root के आगे कुछ भी नहीं है तो कुछ भी नहीं है तो एक मान लीजिए। ठीक है, एक मान लीजिए। अब आप क्या कीजिए कि दो यहाँ है और यहाँ एक है तो हो जाएगा आपको तीन, और ये दोनों आपस में जुड़ेंगे तो जिस तरह है ऐसे लिख दीजिए, ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, तो चलिए अब आपका अगला उदाहरण हम ले लेते हैं जोड़ का, ध्यान दीजिए। यहाँ पर देखिए root वाले पहले देखिए, root वाले दोनों के दोनों समान नहीं हैं। root वाले समान रहेंगे जोड़ में तभी जुड़ेंगे। यहाँ पर देखिए root वाले समान है ना तभी जुड़ रहे हैं, अगर समान नहीं होंगे तो याद रखिएगा कभी भी आपस में जोड़ में नहीं जुड़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए अब इस तरह से यहाँ पर root वाले जो है समान नहीं है, अब समान नहीं है तो जिस तरह है उसी तरह आप लिख दीजिए, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार का है तो आप इसे इस तरह लिख दीजिए, यही आपका आंसर हो गया। ठीक है, root वाले समान नहीं है तो याद रखिएगा जोड़ में नहीं जुटेंगे। ओके, तो चलिए अब हम लास्ट देख लेते हैं root के घटाव।
यहाँ पर root के घटाव में देखिए दोनों के दोनों क्या है, समान है। अब समान है तो ये ख़त्म, कितना हो जाएगा, ज़ीरो। ओके, चलिए अब यहाँ पर अगला उदाहरण root का घटाव देख लीजिए। यहाँ पर root वाले समान हैं, अब समान है तो घटेंगे, यानी तीन यहाँ हो गया और इसके आगे कुछ भी नहीं है तो क्या है, एक है, समझ लीजिए, ठीक है। तो तीन और यहाँ से एक है तो बच जाएगा दो, घटेगा तो, और ये दोनों समान हैं तो समान है तो जैसा है वैसा आप लिख दीजिए। गाइज बन चुका है। अब एक और घटाव का उदाहरण ले ही लेते हैं। अंतिम वाला घटाव का उदाहरण देखिए, root वाले दोनों के दोनों समान नहीं है। अब समान नहीं है तो जिस तरह है आप उसी तरह लिख दीजिए। तो इस प्रकार का है तो आप इसे इस तरह से लिख दीजिए, यही आपका आंसर हो गया। I hope इस वीडियो से आप कुछ न कुछ ज़रूर सीखे होंगे। यार सब्सक्राइब कर लेना। ओके, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।